Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक कहानी जिसका शीर्षक है the friendly mongoose. Friendly means होता है दोस्त के जैसा, यानी दोस्ताना। मोंगूज, मोंगूज मीन्स होता है नेवला, यानी ये नेवला के बारे में एक कहानी है। शुरू करते हैं। जैसे once a farmer and his wife lived in a village with their small son. Once means एक बार, यानी एक बार की बात है, एक किसान और उसकी पत्नी लिव्ड मीन्स रहा करते थे। कहाँ रहा करते थे? In a village with their, यानी एक गांव में रहा करते थे। किसके साथ? एक विद देयर स्मॉल सन, यानी उसका एक छोटा बच्चा था उन लोगों का, उसके साथ रहा करते थे। कहाँ पर? तो एक गांव में। We must have a pet, the the farmer said to his wife one day. एक दिन क्या हुआ, एक दिन फार्मर ने उसकी पत्नी से कहा, क्या कहा कि we must have a pet, यानी हम लोगों को एक पालतू मीन्स कोई पालतू जानवर रख लेना चाहिए। When our son grows up, जब हमारा बच्चा बड़ा होगा, ग्रो अप मीन्स होता है बढ़ना, he will need a companion, तब उसे एक जरूरत, तब उसे ज़रूरत होगी, नीड मीन्स ज़रूरत होगी, क्या ज़रूरत होगी? कंपेनियन का। कंपेनियन मीन्स क्या होता है? साथी का, है ना, जिसके साथ वो रह सके। This pet will be our son's companion, और ये जो पेट जो हम उस पालतू जानवर को रखेंगे वो हमारे बेटे का साथी होगा। His wife like the idea, उसकी पत्नी उस आइडिया को पसंद किया, यानी उसको अच्छा लगा। One evening the farmer brought with him a tiny mongoose. एक शाम farmer brought means bring means होता है लाना, ब्रॉट मीन्स होता है लाया, यानी लाया, क्या लाया? विद हिम अपने साथ लाया, ए टाइनी मोंगूज, यानी एक छोटा सा मोंगूज, छोटा नेवला लाया। It's baby mongoose, यानी यह एक कैसा मोंगूज था? बेबी मीन्स बच्चा। सैड his wife, उसकी वाइफ ने कहा कि ये तो बच्चा है, मीन्स छोटा है, but will soon be fully grown, he will be a friend of our son, लेकिन वो क्या हो जाएगा, जल्द ही बड़ा हो जाएगा। फुल्ली ग्राउंड मीन्स होता है कंप्लीट, पूरी तरह से बड़ा होना। He will be he will be a friend और टू our सन, और वह हमारे सन का क्या हो जाएगा, वो फ्रेंड हो जाएगा। Okay. Both the baby and the mongoose grew. अब दोनों, बोथ मीन्स होता है दोनों, बेबी और मोंगूज, क्या हुआ? ग्रीव, ग्रो मीन्स बढ़ना, ग्रीव मीन्स बढ़े, यानी बड़े हो गए। In five और six month months the mongoose had grown to its full size, यानी पाँच या छः महीने में क्या हुआ, मोंगूज ग्राउंड यानी बड़ा बड़ा हो गया। कितना बड़ा? जितना बड़ा होना चाहिए, अपने फुल साइज में हो गया।
A lovely a lovely animal with two shining black eyes, यानी एक प्यारा सा एनिमल जानवर और उसके क्या थे, टू शाइनिंग ब्लैक आईज, यानी दो चमकदार चमकती हुई आंखें, काली आंखें, एंड ए बुशी टेल, और बुशी मीन्स होता है झाड़ीदार, है ना, तो बुशी टेल था। The farmer's son was still a baby, और फार्मर का जो बेटा था वो अब भी बच्चा ही था, मीन्स बड़ा नहीं हुआ था। इन द क्रेडल, वो क्रेडल में था। क्रेडल मीन्स होता है पालना, जिसमें बच्चे को सुलाते हैं। स्लीपिंग एंड क्राइंग अल्टरनेट अल्टरनेटिवली, यानी वो बच्चा सोता था और रोता था, एक के बाद एक, मीन्स कभी सोता था कभी रोता था। One day the farmer's wife wanted to go to the market. एक दिन फार्मर की जो पत्नी थी वो जाना चाहिए, वांटेड मीन्स चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, मार्केट जाना चाहिए। सी फेड द बेबी, उसने बच्चे को खिलाया। फेड मीन्स होता है खिलाना, फेड मीन्स होता है खिलाया। And rocked him to sleep in his little cradle, और बच्चे को रॉक, रॉक मीन्स होता है, रॉक मीन्स क्या होता है, उसको हिलाना, मीन्स जब हम पालने में बच्चे को सुलाते हैं तो उसको हल्का हल्का हिलाते हैं। तो उसने क्या किया, बच्चे को खिलाया और पालने में सुलाया। तो पिकिंग अप द बास्केट, और बास्केट उठा करके she said to her husband, उसने अपने हस्बैंड से कहा, क्या कहा, I am off to the bazaar, मतलब मैं बाजार जा रही हूँ, ऐसा उसने कहा। द बेबी इज स्लीपिंग, यानी बच्चा सो रहा है। Keep an eye on him, keep an eye का मतलब होता है नज़र रखना, किस पर नज़र रखना, तो उस बच्चे पर नज़र रखना, यानी ध्यान रखना। Frankly I don't like to leave the child alone with the mongoose. अब ये कह रही है frankly I don't like means मुझे पसंद नहीं है, टू लीव मीन्स जाना, इसको छोड़कर जाना, किसको, बच्चे को छोड़कर जाना अकेले, विद द mongoose, किसके साथ, तो mongoose के साथ। You needn't be afraid, अब क्या बोला, you needn't be afraid said the farmer, farmer ने कहा कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं। नीड नॉट मीन्स होता है ज़रूरत नहीं होना, मीन्स नीड मीन्स ज़रूरत, नीड नॉट मीन्स ज़रूरत नहीं होना। तो the mongoose is a friendly animal, mongoose यानी ये जो mongoose है, नेवला है, ये फ्रेंडली एनिमल है, यानी दोस्त के जैसा है। It's as sweet as our baby, ये उतना ही प्यारा है जितना कि हमारा बच्चा है। And they are the best friends, और वे लोग दोनों क्या हैं, बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। You know means तुम जानती हो ये लोग अच्छे दोस्त हैं।
The wife went away, wife चली गई। एंड द फार्मर, और जो किसान था, having nothing to do in the house, means उसको घर में कुछ काम नहीं था करने को, डिसाइडेड टू गो आउट, वो, वो डिसाइड किया मीन्स कि हम थोड़ा बाहर चलते हैं, and take a look at his fields, क्या करने के लिए, तो थोड़ा देखने के लिए, क्या देखने के लिए, अपने खेतों के, अपने खेतों को देखने के लिए, नॉट फार अवे, जो कि ज़्यादा दूर नहीं था उसका खेत। He ran into some friends on the way. Ran into का मतलब होता है, रन इनटू समबडी का मतलब होता है किसी से जब हम अचानक मिलते हैं, जो कि एक्सपेक्ट नहीं करते हैं और हम उससे मिलते हैं, उसको हम बोलते हैं English में रन इनटू समबडी। तो उसी तरह ही ran, ran into some friends, यानी वो कुछ दोस्तों के साथ मिलता है, यानी भेंट होती है इसको, कहाँ पर, रास्ते में, ठीक है। Back and didn't return for a quite some time, और क्या हुआ, और इसलिए वो कुछ देर के लिए वापस नहीं आ पाया, मीन्स हो सकता है उन लोगों के साथ गप करने में समय निकल गया हो। आगे आते हैं। The farmer's wife finished her shopping, farmer की जो पत्नी थी वो अपना शॉपिंग ख़त्म कर ली, मीन्स जितना खरीदारी करना था खरीद ली। And came back with, came back home with a basket full of groceries, और घर आई क्या लेकर के, एक पूरा बास्केट फुल, मतलब पूरा टोकरी भर करके ग्रोसरी लाई। ग्रोसरी मीन्स जो खाने पीने का चीज़ हम लाते हैं उसको ग्रोसरी बोलते हैं। She saw the mongoose, she saw the mongoose sitting outside as if waiting for her. उसने क्या देखा कि mongoose को क्या देखा, सिटिंग आउटसाइड, वो बैठा हुआ था बाहर, एज इफ मतलब, एज इफ मतलब मानो, मतलब ऐसा समझो जैसे वेटिंग फॉर हर, कि वो उसका वो इंतज़ार कर रहा है। कौन, mongoose, जैसे कि उनकी फार्मर की वाइफ का इंतजार कर रहा है। ऑन सीइंग हर, उसको देख करके, on seeing her he ran to welcome her, means जब उसने, जब उसने फार्मर की वाइफ को आते हुए देखा तो वह दौड़ करके आया उसके पास उसको वेलकम करने के लिए। एज वाज कस्टमरी, और ऐसा वो पहले भी करता था बराबर। कस्टमरी का मतलब होता है जैसे हमेशा की तरह, यूजुअल, ठीक है, customary. The farmer's wife look, sorry, the farmer's wife took one look at the mongoose and screamed. Farmer की जो वाइफ है वो क्या की, the farmer's wife, sorry, the farmer's wife took one look at the mongoose and screamed. Farmer की वाइफ ने देखा, क्या देखा, किसको, mongoose को देखा और चिल्लाई। स्क्रीम मीन्स होता है चिल्लाना, स्क्रीम चिल्लाई। ब्लड यानी उसके मुंह में, mongoose के मुंह में ब्लड था। She cried, उसने चिल्लाया। The face and paws of the mongoose were smeared with blood, यानी जो mongoose के फेस, चेहरे पर और उसके पंजे पर क्या था, वो ब्लड से सने हुए थे, यानी स्मियर मीन्स होता है सना होना, रंगा होना, रंगा होना। You wicked animal, you have killed my baby. तब फार्मर की वाइफ को लगा कि इस एनिमल ने उसको, उसके बच्चे को मार दिया है, इसलिए उसने कहा कि you wicked, तुम दुष्ट animal, you have killed my baby, तुमने मेरे बच्चे को मार दिया। शी स्क्रीम्ड हिस्टेरिकली, यानी उसने वो पागलों की तरह चिल्लाने लगी लगी। She was blind with rage and with all her strength brought down to heavy basket full of groceries. अब क्या कि she was blind, उस वो मतलब एक तरह से गुस्से से अंधी हो गई, मतलब इतना गुस्सा हो गया उसको। And with all her strength, और पूरी ताकत के साथ brought down the heavy basket, और उसका जो हैवी बास्केट था उसको नीचे पटक दी जिसमें पूरा ग्रोसरी था, ठीक है। अब ऑन द ब्लड, किस पर पटक दी, तो on the blood smeared mongoose, उस mongoose के ऊपर, ठीक है। And ran inside to the child's cradle, और वो दौड़ते हुए अंदर गई अपने बच्चे के, उसके बच्चे के क्रेडल के पास। क्रेडल मीन्स होता है पालना। The baby was fast asleep, अब बच्चा वहाँ पर गहरी नींद में सोया था। But on the floor lay a black snake torn and bleeding, लेकिन वहाँ पर क्या था, फ्लोर में, ऑन द फ्लोर मीन्स फर्श पर क्या था, एक पड़ा हुआ था, क्या ले मीन्स होता है पड़ा होना, तो अ ब्लैक स्नेक, एक काला सांप, टॉर्न मीन्स फटा चिटा, जिससे कि उसको नेवले ने पूरा काट के तोड़ दिया होगा, और ब्लीडिंग, वो पूरा ब्लड निकल रहा था उस स्नेक से। अब इन अ फ्लैश मीन्स अचानक से शी रियलाइज्ड, मीन्स उसको टाइम नहीं लगा समझने में, वो उसको ये बात का एहसास हो गया फार्मर की वाइफ का। रियलाइज मीन्स होता है एहसास होना। व्हाट हैड हैपेंड मीन्स क्या हुआ, ये क्या किया मैंने। She ran out looking for the mongoose, वो बाहर दौड़ी हुई आई उसको देखने के लिए mongoose को, यानी वो समझ गई उसकी वाइफ, फार्मर की वाइफ, कि mongoose जो है स्नेक को मार दिया है, क्योंकि स्नेक बच्चे को काट सकता था, इसलिए उसने स्नेक को मार दिया और इस वजह से उसके मुंह पे ब्लड लगा हुआ था। अब जब इस बात का एहसास हो गया तो वो दौड़ते हुए बाहर आई mongoose के पास। ओह you saved my child, अब वो बोल रही है कि अरे उफ, आप तुमने मेरे बच्चे को क्या क्या बचाया। You killed the snake, तुमने सांप को मार दिया। What have I done, और मैंने क्या किया। She cried touching the mongoose, और वो रोते मीन्स mongoose को छूते हुए रोने लगी, चिल्लाने लगी। Who lay dead and still, वो जब और mongoose क्या था, वो पड़ा हुआ था, मरा हुआ पड़ा था, और स्टिल, स्टिल मीन्स होता है शांत एकदम। अनअवेयर ऑफ हर सॉबिंग, वो रो रही थी तो उसको क्या मालूम, वो तो मर चुका था।
The farmer's wife, farmer की जो पत्नी थी, who had acted hastily and rashly. Hastily means होता है तेजी से, रैशली मीन्स बेतहाशा, means who had acted hastily and rashly stared long at the dead mongoose, और उसको देखते रही, किसको, बहुत देर तक देखते रही उस mongoose को, मरे हुए mongoose को। Then, then she heard the baby crying, उसके बाद वो बच्चा रोने लगा, मीन्स वो सुनी कि बच्चा रो रहा है। वाइपिंग हर टीयर्स, अपने, अपने आंसुओं को पोंछते हुए, वाइप मीन्स होता है पोंछना। She went in to feed him, वो गई उसको खिलाने के लिए। दोस्तों यहाँ स्टोरी ख़त्म होता है। दोस्तों अगर आपको हमारा ये चैनल अच्छा लगे, हमारा स्टोरी आपको कहीं ना कहीं आपको इससे लाभ हो रहा है, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसे शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you दोस्तों।